namaskar doston, मेरा नाम गजेंद्र है। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं मेरे चैनल पर एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ 32 size से लेकर 52, यानी कि 32 size से लेकर 52 size तक Kurti Cutting करना मैं आपको सिखा रहा हूँ। तो मैंने पहला वीडियो अपलोड कर दिया है, आप उसको जाकर देख लेना यदि आपने नहीं देखा तो, कि 32 size Kurti Cutting कैसे करते हैं। आज का जो वीडियो रहेगा इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा 34 यानी कि 34 size Kurti Cutting कैसे करते हैं। तो दोस्तों मैं थोड़ा सा जल्दी में हूँ, ये देखें मॉर्निंग के 8 बज रहे हैं, मेरे को 9:30 बजे जयपुर निकलना है, तो मेरे को वीडियो भी कंप्लीट करना है। मैं वीडियो बनाऊंगा और ट्रेन में इसको एडिट कर लूँगा और 12 बजे के आसपास मैं इसे अपलोड कर दूंगा। अगर दोस्तों वीडियो आपको हमारा पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि सिलाई से संबंधित वीडियो मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूँ। तो दोस्तों देखें, ये मेरे पास में कपड़ा है, ये मैंने डबल फोल्ड इस तरीके से किया हुआ है। अब आपको फोर फोल्ड किस तरीके से करना है, मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था, सेम इसी तरीके से करना है। एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ। ये जो किनारी है, ठीक है, इनको तो छोड़ देना है, ठीक है। किनारी के बाद में आपको 1.5 इंच की दूरी पर एक निशान लगाना है, क्योंकि 1.5 इंच हम इसे साइडों से फोल्ड करते हैं चाक में, ठीक है। अब बात करते हैं इसके घेर की। इनका जो घेर है वो है 38 इंच, 38 का हाफ बनेगा 19 इंच और 19 का हाफ बनेगा 9.5। तो यहाँ से आपको 9.5 इंच पर निशान लगाना है इस तरीके से, ठीक है। यानी कि जब हम कभी कुर्ती की कटिंग करते हैं तो सबसे पहले घेर का मेजरमेंट रखते हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये वाला जो निशान है इसके अकॉर्डिंग इसको फोर फोल्ड करना है इस तरीके से। ये देखें, ये देखें, ये वाला जो निशान है इसके अकॉर्डिंग आपको ऐसे फोल्ड करना है, ठीक है, पूरे कपड़े को। अब यहाँ से ये बराबर है नीचे से, तो हम क्या करेंगे, 2 इंच के ऊपर एक बिल्कुल सीधा निशान लगाएंगे, क्योंकि 2 इंच हम इसे नीचे से फोल्ड करेंगे, ठीक है। अब ये वाला जो निशान है यहाँ से हम रखेंगे इसकी लंबाई, इसकी जो लंबाई है वो है 35 यानी कि 35 इंच, ठीक है। 35 की जगह मैं रखूँगा 35.5, हाफ इंच एक्स्ट्रा मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि हाफ इंच ऊपर से शोल्डर में चला जाएगा। तो यहाँ पर एक निशान बिल्कुल सीधा लगाना है, ये देखें। और जैसा मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि जो हम शोल्डर रखते हैं वो रखते हैं गले के अकॉर्डिंग। जिनका गला प्लस होता है, 5 इंच से डीप होता है, 6 इंच होता है, 7 इंच होता है, 8 इंच होता है, तो उनका जो शोल्डर हम रखते हैं वो रखते हैं 12 इंच। तो इनका जो गला है पीछे से वो है 7 इंच। तो 12 इंच में शोल्डर रखूँगा, 12 का हाफ बनेगा 6 इंच। तो यहाँ से क्या करना है आपको, 6 इंच पर इस तरीके से निशान लगाना है, ठीक है। बात करते हैं आर्मोल की। आर्मोल में हाफ इंच एक्स्ट्रा लूँगा तो 6.5 पर एक निशान लगा लूँगा इस तरीके से। अब ये वाला जो निशान है इसको मैं बिल्कुल सीधा कर दूंगा इस तरीके से, और यहाँ से इसे मैं इस निशान में नीचे मिला दूंगा, ठीक है। अब ये वाला जो निशान है इसके नीचे हमें 2 इंच पर एक निशान और लगाना है, क्योंकि जो सीने का मेजरमेंट है हम नीचे वाले निशान पर रखेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि ये निशान मैं नीचे क्यों लगाया है। अब इंच टेप को इस तरीके से रखना है और जो कमर का जो मेजरमेंट है हम रखेंगे 14.5 यानी कि 14.5 इंच पर, ठीक है। और जो हिप का जो मेजरमेंट है वो रखेंगे 21 इंच पर। अब इन निशानों को आपस में इस तरीके से बड़े कर लेना है।
ये देखें, अब इनका जो मेजरमेंट है मैं आपको बता देता हूँ। जो सीने का जो इनका मेजरमेंट है वो है 34 यानी कि 34 इंच, और जो कमर का जो मेजरमेंट है वो है 32 यानी कि 32 इंच, और जो हिप का जो मेजरमेंट है वो है 36 यानी कि 36 इंच, ठीक है। अब मैंने आपको बताया हुआ है कि जब कभी हम कुर्ती कटिंग करते हैं तो उसके अंदर दो, ढाई या फिर तीन इंच की लूजिंग रखते हैं। अब ये वाला जो कपड़ा है ये भी थोड़ा स्ट्रेचेबल है, तो इसके अंदर भी मैं दो इंच की लूजिंग रखूँगा, यानी कि जो 34 है इसमें दो प्लस करूँगा तो बनेगा 36, और जो 32 है यानी कि 32 इंच है इसमें दो प्लस करूँगा तो बनेगा 34, और जो 36 है 36 इंच है इसमें दो प्लस करूँगा तो बनेगा 38 यानी कि 38 इंच, ठीक है। अब जो हमारा मेजरमेंट निकल कर आया है वो सीने का है 36 इंच और कमर का है 34 इंच और हिप का है 38 इंच विद लूजिंग। अब इसी के अकॉर्डिंग हम इसके अंदर निशान लगाएंगे। अब देखें मेरे पास में फोर फोल्ड कपड़ा है तो 36 यानी कि 36 का जो फोर यानी कि चौथा हिस्सा बनेगा वो बनेगा 9 इंच। आपको नीचे वाला जो निशान है यहाँ पर इस तरीके से 9 इंच पर निशान लगाना है, ठीक है। और कमर का जो मेजरमेंट है 34 यानी कि 34 इंच। अब 34 का जो हाफ बनेगा वो बनेगा 17 इंच और 17 का हाफ बनेगा 8.5। तो आपको इस तरीके से 8.5 पर इस तरीके से निशान लगाना है। और जो 38 है यानी कि 38, 38 का जो चौथा हिस्सा बनेगा वो बनेगा 9.5 इंच। तो आपको इस तरीके से 9.5 पर निशान लगाना है, ठीक है। अब इन निशानों को इस तरीके से एक के साथ एक मिलाना है, ये देखें, इसको इसके साथ मिलाना है और इस तरीके से आपको नीचे ये वाला जो निशान है घेर में इस तरीके से मिलाना है। तो देखें दोस्तों, फिटिंग के निशान मैंने इसके अंदर लगा दिए हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि ये वाला जो निशान था सीने का मैंने 2 इंच नीचे क्यों लगाया। ये मैंने इसलिए लगाया ताकि आर्म होल में झोल ना आए। आपको क्या करना है, ये जो 2 इंच की जगह है यहाँ पर बिल्कुल सीधा इस तरीके से निशान लगाना है, ठीक है। मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था, एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि जब आप इस तरीके से बिल्कुल सीधा निशान लगाते हैं ना 2 इंच तक, उसके बाद में जो फिटिंग का जो आपका मेजरमेंट है उसके अकॉर्डिंग निशान लगाओगे तो होगा कि आर्म होल में झोल नहीं आएगा। अब झोल आता क्यों है मैं आपको बता देता हूँ। कुछ बिगिनर्स क्या करते हैं, जो सीने का जो मेजरमेंट होता है वो यहाँ से रखते हैं, यानी कि आर्म होल वाले निशान से। ये थोड़ा सा क्या गलत हो जाता है। गलत कैसे हो जाता है मैं आपको बता देता हूँ। अब देखें ये वाला जो निशान है ये थोड़ा बाहर की साइड जा रहा है, यानी कि इसकी जो शेप है इस तरीके से है। मैं निशान लगा के आपको दिखा देता हूँ, ये देखें, ठीक है। और जो मैंने निशान लगाया बिल्कुल सीधा लगाया है। यदि मैं ये वाला जो निशान है इसके अकॉर्डिंग ही सिलाई लगा दूंगा, ठीक है, तो होगा क्या, आप देखें दोनों निशानों के बीच में आपको कुछ कपड़ा नजर आ रहा है। होता क्या है, कपड़ा इकट्ठा होता है और इसका झोल बनता है। तो आपको मैं यही समझाना चाहता हूँ, यदि आपको इस तरह की कुर्ती बनानी है कि आर्म होल में झोल ना आए तो आपको क्या करना है, ये वाला जो निशान है इसके 2 इंच नीचे निशान लगाना है और जो आपका मेजरमेंट है वो आपको 2 इंच के नीचे रखना है और उसके बाद में ये वाला निशान बिल्कुल सीधा लगाना है, यानी कि ये जो निशान है ये गलत है और ये वाला सही है, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो आर्म होल की गोलाई किस तरीके से देते हैं। यहाँ पर मैं इस तरीके से निशान लगा देता हूँ, एक बात मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, जो हैवी साइज होता है ना उसमें आपको ये वाला फॉर्मूला नहीं लगाना, उसके लिए मैं आपको एक अलग तरीका बताऊंगा। इसीलिए मैं आपके लिए अलग अलग मेजरमेंट की कुर्ती कटिंग करना बता रहा हूँ। ये सिर्फ 34 और 32 में काम आएगा, 36 थोड़ा सा अलग होगा और 38 अलग होगा, 40, 42 ये सारे के सारे अलग अलग तरीके से मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ये निशान लगाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से 1.5 इंच की दूरी पर एक निशान लगाना है, ठीक है। और यहाँ से गोलाई आपको देनी है, इस निशान में मिलाना है और इस तरीके से मिलाना है। ये देखें, कई बार दोस्तों मेरे पास कमेंट आते हैं कि सर हमसे गोलाई नहीं लग पाती, यानी कि गोलाई नहीं बनती, तो उनको मैं एक ही बात बोलूँगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, एक बार दो बार पाँच बार आप प्रैक्टिस करोगे तो आप इजीली गोलाई बनाना सीख जाओगे। तो फिटिंग के निशान मैंने लगा दिए हैं। अब मैं इसमें 1 से 1.5 इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेता हूँ। तो देखिए निशान मैंने इसके अंदर लगा दिया है। अब जब कभी हम सूट बनाते हैं तो दो प्रॉब्लम होती है, एक प्रॉब्लम होती है गला पीछे जाता है और एक प्रॉब्लम होती है जो गला होता है शोल्डर से गिरता है। अब गला शोल्डर से ना गिरे उसके लिए आपको क्या करना है, ये जो मैंने निशान लगाया ना शोल्डर वाला, इसके सीधे की आपको कभी कटिंग नहीं करनी, आपको हल्का सा इस तरीके से ये देखें, यानी कि हाफ इंच आपको इस तरीके से डाउन में रखना है। डाउन में रखोगे तो होगा क्या, जो शोल्डर है वो कभी भी नहीं उतरेगा, ठीक है। अब मैंने निशान तो इसके अंदर लगा दिए, अब मैं करूँगा इसकी कटिंग, लेकिन जो मैं कटिंग करूँगा यहाँ से हाफ इंच ऊपर से करूँगा। मैं आपको बाद में बताऊँगा कि मैंने हाफ इंच ऊपर से कटिंग क्यों की है। तो देखें बैक और फ्रंट की कटिंग तो मैंने कर दी है। अब सिंपली मैं इसमें से जो बैक है इसका वो अलग कर लेता हूँ और जो फ्रंट में हम डाउन देते हैं पौन इंच का, उसकी कटिंग मैं कर लेता हूँ। उसकी कटिंग करना बहुत सिंपल है। ये देखें जो मैंने 1.5 इंच लिया था ना, इसका जस्ट आपको हाफ करना है, यानी कि इनके बीच में निशान लगाना इस तरीके से। तो फ्रंट की कटिंग तो मैंने कर दी है। अब बात करते हैं इसके बैक के गले की। जो बैक का गला मैं बना रहा हूँ वो मैं बना रहा हूँ 7 इंच और सिंपली उरे पट्टी का गला बनाऊंगा। तो गले की कटिंग कैसे करते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो ये देखें मैंने इसको डबल फोल्ड इस तरीके से कर दिया है। आपको क्या करना है, जितनी भी गले की ब्रॉडनेस है उसका हाफ रखना है। 5 इंच ब्रॉडनेस बना रहा हूँ तो हाफ बनेगा 2.5 इंच, ठीक है। और यहाँ से आपको गले की लंबाई रखनी है। गले की जो लंबाई है 7 इंच है और मैं हाफ इंच एक्स्ट्रा ले रहा हूँ क्योंकि हाफ इंच ऊपर से चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ से भी आपको 2.5 इंच रखना है और इस तरीके से इन दोनों निशानों को मिलाना है, ये वाला इसमें और ये वाला इसमें, ठीक है। और बहुत सिंपल तरीके से आपको इसमें गोल शेप बनानी है, ये देखें, और इसकी कटिंग करनी है। तो देखें मैंने बैक फ्रंट की कटिंग कर दी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसकी बाजू कटिंग किस तरीके से करनी है। तो दोस्तों देखें ये कपड़ा मेरे पास में बचा था साइड से, अब इसी में से मैं आपको बताऊंगा बाजू कटिंग किस तरीके से करनी है। तो ये कपड़ा मेरे पास में डबल फोल्ड है। सिंपली क्या करना है, इस तरीके से ये देखें कपड़े को 4 फोल्ड करना है, ठीक है।
अब बाजू कटिंग करने से पहले मैं आपको एक डाउट क्लियर कर देता हूँ कि बाजू से रिलेटेड मेरे पास में एक कमेंट आता है और कमेंट मेरे पास में ये आता है कि सर जब कभी हम बाजू लगाते हैं तो होता क्या है, बाजू की जो गोलाई होती है और जो आर्मोल की ये गोलाई होती है, ठीक है, ये देखें ये वाली, ये छोटी बड़ी हो जाती है, कभी बाजू बड़ी आ जाती है या फिर आर्मोल बड़ा आ जाता है, ऐसा क्यों होता है? तो मैं आपको बाजू कटिंग करने का एक बहुत परफेक्ट तरीका बताऊंगा, आप ध्यान से समझें मेरी बात को। ये देखिए कपड़ा मेरे पास में फोर फोल्ड है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सीधा कर लेता हूँ कपड़े को, ये देखें, ठीक है। यहाँ पर एक बिल्कुल सीधा निशान लगाऊंगा मैं, क्योंकि जो ये छोटा बड़ा है इसकी हम बराबर कटिंग करेंगे यहाँ से। अब बात करते हैं बाजू की लंबाई की। इनके जो बाजू की लंबाई है वो है पंद्रह इंच, यानी कि फिफ्टीन इंच, यानी कि ये एल्बो स्लीव्स है, पौन इंच बाजू है, ठीक है। अब यहाँ से आपको हाफ इंच छोड़ देना है, क्योंकि हाफ इंच बाजू जोड़ने में चला जाएगा। और ये वाला जो निशान है यहाँ से आपको पंद्रह इंच पर इस तरीके से निशान लगाना है और इसको मैं बड़ा कर देता हूँ, ठीक है। और एक निशान आपको लगाना है डेढ़ इंच ऊपर, क्योंकि हम इसे ऊपर से फोल्ड करेंगे। ये देखें ये ऑलमोस्ट डेढ़ इंच ही है, ये थोड़ा बहुत फ़र्क होगा, कोई दिक्कत नहीं है, कटिंग में चला जाएगा, ठीक है। अब ये वाला जो निशान है यहाँ से आपको तीन इंच पर, ठीक है, या फिर आप नीचे से साढ़े तीन ले सकते हैं। यहाँ पर एक बिल्कुल सीधा निशान लगाना है, क्योंकि इसके अंदर हम तीन इंच का डाउन देते हैं। ये देखें, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। और जो बाजू की गोलाई है यहाँ से, ये इनकी है दस इंच, दस का हाफ बन गया पाँच इंच, तो आपको सिंपली यहाँ से पाँच इंच पर निशान लगाना है, ठीक है। अब मैं आपको फॉर्मूला बताऊंगा कि फॉर्मूला कौन सा है जिसके कारण बाजू छोटी बड़ी कभी नहीं आएगी यदि हम इस तरीके से इस फॉर्मूले को यूज करेंगे तो। ध्यान से समझना आप मेरी बात को कि जितना भी सीने का मेजरमेंट होता है बिना ल्यूजिंग के, ठीक है, ये इधर देखें इनका जो सीने का मेजरमेंट था वो था थर्टी फोर यानी कि चौंतीस इंच। इसके अंदर आपको ल्यूजिंग इंक्लूड नहीं करनी, सिर्फ और सिर्फ मेन मेजरमेंट ही रखना है, ठीक है। अब चौंतीस का आपको लेना है चौथा हिस्सा और उसमें भी आपको हाफ इंच कम करना है। अब चौंतीस का जो हाफ बनेगा वो बनेगा सत्रह इंच, ठीक है, और सत्रह का हाफ बनेगा वो बनेगा साढ़े आठ इंच, ठीक है। अब इसमें आपको क्या करना है, ये देखें इस तरीके से साढ़े आठ इंच लेना है, लेकिन इसमें आपको हाफ इंच कम करना है, तो साढ़े आठ में हाफ इंच कम करेंगे तो बनेगा आठ इंच। इस तरीके से ये देखें आपको तिरछा निशान लगाना है, ठीक है, आठ इंच पर, और इन निशानों को इस तरीके से मिलाना है, ये देखें, ठीक है। ये तो इसका फिटिंग का निशान हो गया और ये मैं इसके अंदर एक्स्ट्रा मार्जिन रख देता हूँ, ठीक है। और यहाँ से एक निशान आपको लगाना है ढाई इंच पर, ठीक है, क्योंकि ढाई इंच तक हम इसकी सीधे की कटिंग करेंगे। और उसके बाद में क्या करना है, आपको राउंड में शेप लगानी इस तरीके से और यहाँ पे इस तरीके से मिलाना है। ये देखें, अब इस निशान से आपको करनी है इसकी कटिंग।
अब इस तरीके से बाजू को खोलना है और आपको इसमें भी पौन इंच का डाउन देना है। अब मैं आपको बाजू एक बार कुर्ती के आर्मोल से नाप के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों बाजू नापने से पहले मैं एक बात क्लियर कर देता हूँ। ये देखें, ये मेरे पास में फ्रंट है कुर्ती का, ठीक है, और ये मेरे पास में बैक है, ठीक है। जब मैंने इनकी शोल्डर की कटिंग की थी तो यहाँ से हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था। मैंने आपको एक बात बताई थी कि मैं हाफ इंच एक्स्ट्रा क्यों ले रहा हूँ, मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा इसलिए लिया था क्योंकि कई बार शिकायत होती है ना, गला पीछे की तरफ जाता है। तो आपको सिंपली क्या करना है, जो ये फ्रंट वाला है इसको यहाँ से इसके बराबर कट कर देना है, यानी कि बैक और फ्रंट आपको छोटे बड़े रखने हैं। अब आपको लग रहा होगा नीचे से भी छोटा बड़ा हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा। मैं आपको क्लियर कर देता हूँ क्यों नहीं होगा। ये देखें, इस तरीके से मैंने बैक को रखा और फ्रंट को मैंने इसके ऊपर इस तरीके से रखा। ये देखें, यहाँ से देखें आप, ये बिल्कुल बराबर है। और जो बैक वाला बड़ा है, जब इसमें हम सिलाई लगाएंगे ना तो ये इस तरीके से हो जाएगा। उससे होगा क्या, जो गला होता है ना बैक साइड नहीं जाएगा, शोल्डर पे चिपका रहेगा, ठीक है। ये प्रॉब्लम आपको समझ में आ गई कि गला पीछे क्यों जाता है और साइड से क्यों गिरता है। उसके लिए मैंने आपको बताया कि इसके सीधे की कटिंग कभी नहीं करनी, हल्का सा आपको इस तरीके से डाउन में लेना है, ठीक है। तो अब मैं आपको इसकी बाजू नाप के दिखा देता हूँ। ये देखें, इनको मैं रखता हूँ इस तरीके से और जो बाजू है इसको रखता हूँ इस तरीके से। ये देखें, जब हम इसमें सिलाई लगाएंगे ना इस तरीके से, ये हाफ इंच चला जाएगा सिलाई में। तो मैं इसको इस तरीके से फोल्ड कर देता हूँ, ठीक है। और अब देखें, इसको इस तरीके से रखा और ये देखें कितनी एग्जैक्ट बराबर इसके बाजू आ रही है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि सिलाई से संबंधित वीडियो मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूं। तो दोस्तों मैं धीरे धीरे कर कर सभी नाप की कुर्ती की कटिंग करूंगा और मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। देखिए दोस्तों टाइम हो गया, लगभग लगभग आठ बीस हो गए हैं, मुझे नहा के फटाफट जयपुर के लिए निकलना है। Thank you so much.